Hello friends, welcome to my channel. Okay, today our topic is is and are. आज मेरा टॉपिक क्या है? Is and are. Is का क्या यूज होता है? इसका हमेशा वन पर्सन या थिंग्स या कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी प्लेस, जो भी कोई एक चीज के बारे में हम बात करते हैं वहां पे किसका यूज होता है? इज का। और आर का यूज कहां पर होता है? जहां पे एक से ज्यादा, या वो प्लेस हो, एनिमल्स हो या पर्सन हो या कोई भी थिंग्स हो, अगर एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट है तो वहां पर किसका यूज होगा? आर का यूज होगा। ओके, मतलब इसका यूज होता है सिंगुलर में और आर का यूज होता है प्लूरल में। ओके, मैंने कुछ एक्सरसाइज, कुछ एग्जांपल्स मैंने ब्लैक बोर्ड पे मेंटेन किए हैं, आइए हम उनको देख लेते हैं। So let's start. Use of is and are. Okay, देखिए मैंने ब्लैक बोर्ड पे मेंटेन किया है जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि is and are क्या होते हैं। ओके, is एक पर्सन, एक थिंग्स, मैंने बताया आपको एक ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है। ठीक है, देखिए ही किसी भी बॉय, किसी भी मेल पर्सन के लिए ही का यूज होता है, जो भी कोई एक पर्सन हो उसके लिए ही। शी कोई भी गर्ल, ठीक है, मदर, कोई भी सिंगुलर एक पर्सन के लिए शी का यूज होता है जो फीमेल होता है, female, understand. And this and that, this and that भी एक के लिए यूज होता है। ये मेरे प्रीवियस वीडियो में this and that मैंने एक्सप्लेन किया है, आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको this and that का और भी क्लियर हो जाएगा। एंड are का यूज, एक ये देखिए एग्जांपल मैंने बनाया है, टेबल। ठीक है, टेबल पे क्या है? वन बॉल है, एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, सिंगल एक ऑब्जेक्ट है। तो मैंने आपको बताया ना इसका यूज किसमें होता है? सिंगल एक पर्सन में, चाहे वो पर्सन हो, ऑब्जेक्ट हो या कोई भी थिंग्स हो, एनिमल्स का नेम हो या किसी भी प्लेस का नेम हो। अगर एक के बारे में बात कर रहे हैं तो वहां पे किसका यूज होगा? इसका यूज होगा। देखिए टेबल पर एक बॉल है, ठीक है, सिंगल बॉल है, तो क्या sentence हुआ था? Ball is on the table. ठीक है, इसका यूज हुआ है क्योंकि सिंगल वन बॉल है, अंडरस्टैंड। अब देखिए आर का एग्जाम्पल देख लीजिए। आर में किसका यूज होता है? You, we, they, these and those. These and those की वीडियो मेरे प्रीवियस वीडियो में है, आप उसको देखिए तो आपको ये बहुत अच्छे से आइडेंटिफाई हो जाएगा कि दीज और दोज का कैसे यूज होता है। ठीक है, एक से ज्यादा चीज होती है तो वहां पे these and those का यूज होता है, और सिंगल चीज की बात करते हैं तो वहां पे this and that का यूज होता है। ठीक है, ये देखिए मैंने एक और ऑब्जेक्ट लिया है, टेबल है, टेबल पे कितनी बॉल्स हैं? टू बॉल्स, मतलब एक से ज्यादा बॉल है। यहाँ पे इसमें क्या था? वन बॉल थी, लेकिन हमने यहाँ पे आर का यूज करना है हमें, तो आर के यूज के लिए हमने क्या किया है? दो ऑब्जेक्ट लिए हैं, हमने टू बॉल्स लिए हैं। ठीक है, टू बॉल्स हैं, देखिए आपको दिख रहा है ना, टू बॉल्स हैं। The balls are on the table, की बॉल्स टेबल के ऊपर हैं। ओके, ठीक है, अब देखिए इसका एग्जाम्पल are का। आर का यूज किसमें होता है? यू में, वी में, दे, these and those. ये आपको लर्न करना पड़ेगा। ओके, are मतलब प्लूरल, Is मतलब सिंगुलर। ओके, अब देखिए कुछ sentence है, हम उनको और रीड करते हैं तो हमें और अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा। ही, देखिए यहाँ पर यह है ना, आप देखिए ये मैंने जो ऑब्जेक्ट बनाया है इसमें आप देखिए यहाँ पे ही का यूज हुआ है ना, ही तो क्या है, he dash a boy. He एक पर्सन के लिए यूज होता है, वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो he IS is, he is a boy. क्या sentence बना हमारा, he is a boy. Okay, she किसी की, ठीक है, शी एक पर्सन के लिए यूज होता है, तो she IS is dancing, वो नाच रही है, ठीक है, वो डांस कर रही है। अब वो कौन है वो हमें नहीं मालूम है, केवल एक गर्ल के बारे में बात हो रही है। Okay, it is a star. Okay, this is a balloon. Okay, बताया ना, दिस एक सिंगल चीज के लिए यूज होता है। That is a cat. Okay, ये किसके एग्जाम्पल हो गए, इज के एग्जाम्पल हो गए। अब या आर, ठीक है, आर के एग्जाम्पल। ओके, are का use you, we, they, these and those इनमें होता है, ठीक है। अभी कुछ sentence है, देखते हैं। You ARE are my friend, you are my friend. देखिए आर में यहाँ पे यू है ना, ठीक है, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। Okay, we are eating, we are eating. THEY they, देखिए आप, हाँ, आप इसमें देख सकते हैं जिसमें मैंने ये ड्रॉ किया है, पूरा बताया है कि आर का यूज कहां पर हो रहा है, ठीक है। They are going, these are balls, ठीक है, एक से ज्यादा की बात हो रही है ना, तो these are balls, those are kites. Okay, ठीक है, इसका यूज होता है सिंगुलर में और आर का यूज होता है प्लूरल में। अब मैंने ये आपको देख, आपने ये कुछ एग्जांपल देख ली है। अब मैंने कुछ वर्कशीट रेडी की है, वो भी हम देख लेते हैं, ठीक है, is and are पर, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि is and are का यूज कैसे करते हैं और बच्चों को किस तरीके से वर्कशीट रेडी करके देनी है और उनको सॉल्व करवाना है।
Use of is and are. Okay, अब पहले बच्चों को एक्सप्लेन कीजिए कि use of are more than one person, मतलब एक से ज्यादा किसी की बात हो रही है तो वहां पर किसका यूज होगा, आर का। और सिंगल एक की बात हो रही है तो वहां पे किसका यूज होगा, इज का। पहले एक्सप्लेन कीजिए। देखिए मैंने कुछ एग्जाम्पल बनाया है, एक बॉल बनाई है तो उसमें लिखा है मैंने is. Okay, ये आप एक्सप्लेन कीजिए बच्चों को। टू बॉल्स हैं, अगर एस लगा हुआ है तो वहां पर होगा आर का यूज, मतलब एक से ज्यादा की बात हो रही है इसलिए हमने आर का यूज किया। ये बच्चों को पहले एक्सप्लेन कीजिए, फिर sentence आप उनको दीजिए। The apples, बताइए कि एस लगा हुआ है बेटा तो किसका यूज होगा, इसका होगा कि आर का होगा। अगर आपने उनको एक्सप्लेन किया है तो वो देखेंगे और आइडेंटिफाई करेंगे। The apples are red. Monu, Monu क्या है, एक बच्चा है, ठीक है, एक से ज्यादा बच्चों के नाम मोनू नहीं होते हैं, तो Monu is playing, dog is barking. Children, children एक से ज्यादा की बात हो रही है तो चिल्ड्रन are talking. पहले उनको एक्सप्लेन कीजिए। गर्ल्स, एस लगा हुआ है, उनको बताइए कि यहाँ पे एस लगा हुआ है मतलब एक से ज्यादा गर्ल्स की बात हो रही है, तो इस it means यहाँ पे आर का यूज होगा। गर्ल्स are dancing, पहले एक्सप्लेन कीजिए फिर उन्हें सॉल्व करने के लिए दीजिए। ऐसे देखिए, ऐसे वर्कशीट आप रेडी कीजिए, use of is and are. फिर देखिए आप अर्जुन डैश प्लेइंग, अभी बच्चे रीड नहीं कर पाते हैं तो आप एक बार उनको रीड करके बताइए, फिर उनको ये कॉन्सेप्ट बताइए कि एस है, इस it means एक से ज्यादा चीज है, ठीक है। बॉयज, एक से ज्यादा बॉयज हैं। शी, एक पर्सन की बात होती है। गर्ल्स, ठीक है। आप इस तरीके से वर्कशीट रेडी कीजिए और उनको सॉल्व करने के लिए दीजिए, इससे उनको बिल्कुल एक्सप्लेन क्लियर हो जाएगा, उनके एक भी डाउट नहीं रहेगा कि इसका यूज कहाँ पे होता है एंड are का यूज कहाँ पे होता है। फिर आप ऑब्जेक्ट के थ्रू भी बता सकते हैं। देखिए ये पेन है, उनको बताइए ये देखिए एक से ज्यादा पेन है तो इसमें किसका यूज हो रहा है। फिर वो बोलेंगे आपको मम्मा आर का यूज हो रहा है या इज का हो रहा है, तो आप उनको क्लियर कीजिए कि ये आर है, मतलब पेन एक से ज्यादा है तो यहाँ पे आर का यूज होगा। और एक पेन है, उनको फिर बताइए कि ये देखिए बेटा वन पेन है, इसमें किसका यूज होगा, तो सिंगल पेन है, it means इसका यूज होगा। Okay, thank you.